आज इस वीडियो में हम 2D आकृतियों का उप्योग करके 3D आकृतिया बनाएंगे आज कैफी अपने दोस्तों के लिए बिस्किट पैक कर रही है आईए देखे वो ये कैसे कर रही है मा मुझे बिस्किट पैक करने के लिए घन या घनाकार आकार वाले दो डिब्बे चाहिए होंगे ऐसे आकार वाले डिब्बे तो घर पर नहीं है गैफी हम एक काम करते हैं ऐसे आकार के डिब्बे घर पर बनाते है कैसे मा मैं तुम्हें बताती हूँ पहले हमें ऐसी दो आयाता काथ पट्टिया लेनी है और इन्हें चार बराबर हिस्सों में करके मोड़ देना है बिलकुल ऐसे मा ऐसे तो हमें हर पट्टी में चार बराबर वर्प मिल जाएंगे हाँ और अब इन्हें इस तरह से टेप से जोड़ देंगे तो ये घन आक्रिती के बन जाएंगे वाँ, ये बहुत अच्छा दिख रहा है मा बच्चों, आपको क्या लगता है? क्या हम ऐसे अन्य आकार भी बना सकते हैं? आपने बिल्कुल सही सोचा ऐसे हम और भी कई आकार बना सकते हैं जैसे की एक कोन बच्चों, कोन बनाना बहुत असान है उसके लिए हम एक पेपर लेंगे और उसे इस तरह मोड कर चिपका देंगे ये बहुत मजीदार है मा मैंने कभी सोचा नहीं था कि हम ऐसे भी आकार बना सकते हैं बच्चों, अब आपकी बारी है एक कागस से बेलन आकार बनाने की लेकिन ध्यान रखे कैंची या किसी भी नुकीली वस्तू का इस्तमाल करने के लिए किसी बड़े की मदद सरूर ले कागस से बेलन आकार बना कर उसे अपने दोस्तों या परिवार के सद्वस्यों को भी दिखाएं बच्चों इस वीडियो में हमने 2D आकृतियों का उप्योग करके 3D आकृतियां बनाना सीखा